Hello everyone, welcome back to my channel cookwithjha. आज मैंने बनाया है राजमा, तो मैं राजमा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ आपके साथ। बहुत इजी सी राजमा की रेसिपी है। वैसे तो सबके घर में राजमा बनता है, बट इस तरह से आप एक बार बना के देखिए, आपको बहुत टेस्टी लगेगा। तो सबसे पहले राजमा को बॉईल कर लेते हैं। तो पानी में डाल दिया है मैंने और उसमें डाला है सॉल्ट, दालचीनी, बड़ी वाली इलायची और तेज़पत्ता। और इसमें हम राजमा में छः से सात सीटी लगा लेंगे। इस राजमा को मैंने ओवरनाइट सोक किया था। छः से सात घंटे भी आप सोक करके रख सकते हैं। एंड उसके बाद सारी प्रिपरेशन कर ली है। राजमा हमारे बॉयल हो गए हैं अच्छे से। एक बार चेक कर लीजिए, अगर नहीं अच्छे से वो मसलते नहीं है ना हाथ से, तो एक दो सीटी और लगा सकते हैं। मेरे राजमा अच्छे से बॉयल हो गए थे, तो फटाफट से बना लेते हैं सब्ज़ी। तो मैंने कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल, उसमें डाला है जीरा और हींग। हींग ऑप्शनल है, मुझे अच्छा लगता है सब्जियों में हींग, इसलिए मैंने डाला है। आपको नहीं डालना है तो नहीं डाल सकते हैं। एंड उसके बाद डाला है प्याज। तो ये ना बहुत इजी वाली रेसिपी है, इसमें कोई आपको प्याज टमाटर को पीसना वीसना नहीं है। बस मैंने ऐसे पतले पतले लच्छे टाइप के प्याज काट लिए हैं और डाल दिया है। प्याज की क्वांटिटी मैंने थोड़ी सी ज़्यादा रखी है और ऑयल की क्वांटिटी भी थोड़ी सी ज़्यादा रखी है। ये पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे बना, कितने ज़्यादा तेल में बनाना चाहते हैं या कम तेल में। ऑयल प्याज थोड़ा सा भुन गया था तो मैंने उसमें डाल दिया था लहसुन अदरक का पेस्ट एंड उसके बाद टमाटर और उसके बाद सारे मसाले। मसालों को मैंने पहले ही भिगो के रख लिया था और इसमें ऐड कर दिया है। बस इसको भुनने के लिए थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ देंगे ताकि मसाले अच्छे से भुन जाए। तो देखिए हमारा मसाला तैयार है, तेल अलग हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम अपने राजमा। तो पानी सहित ही राजमा को हम इसमें डाल देंगे। एंड बस इजी पीजी सी रेसिपी है ये हमारी, <laughs> बन के तैयार हो जाती है थोड़ी देर में। और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। इसमें जो हमने कुटा हुआ लहसुन और अदरक डाला है ना, उसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। और बस इसमें एक बॉयल आ गया है तो डाल दिया है गरम मसाला और धनिया पत्ता। एंड इसको थोड़ी देर के लिए अच्छे से ढक के पका लेंगे ताकि सारे मसाले वगैरह ना अच्छे से राजमा के अंदर चले जाएं। <laughs> तो देखिए हमारा राजमा कंप्लीट है। और लास्ट में इसकी टेस्ट को बढ़ाने के लिए डालेंगे इसमें एक चम्मच घी। आप किसी भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी में एक चम्मच घी डाल देंगे ना तो वो इसके टेस्ट को ना दुगुना बना देता है। तो ये भी ऑप्शनल है, मुझे पसंद है इसलिए डाला है। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं एंड लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching.